आज नए संसद भवन में हम सब मिल करके नए भविष्च का स्री गणेश करने जा रहे हैं आज हम यहाँ विष्चीज भारत का संकल्प दोहराना फिर एक बार संकल्ब बद्ध होना और उसको परिपूर्ण करने के लिए जी जान से जुटने के इरादे से नए भवन के तरप्रस्थान कर रहे हैं सम्मानिय सभाग्र यह भवन और उसमें भी यह सेंट्रल हॉल एक प्रकार से हमारी भावनाओं से भरा हुआ है हमें भावुग भी करता है और हमें हमारे कर्तव्य के लिए प्रेजित भी करता है आज हादी के पूर्व यह खन एक प्रकार से लाइब्रेरी के रुप में इस्तिमाल होता था लेकिन बात में सम्विधान सभागी बैठक यहां शुरू हुई और उन सम्विधान सभागी बैठकों के द्बारा गहन चर्चा विचाना करकर के हमारा सम्विधान यहीं पर आकार लिया यहीं पर 1947 में अंग्रेजी हकुमत दें सत्ता हस्तांत्र किया उस प्रक्रिया का भी साक्षी हमारा यह सेंटर हॉल है इसी सेंटरल हॉल में भारत के तिरंगे को अपनाया गया हमारे राष्ट्रगान को अपनाया गया और अईतिहासिक अउसरों पर आज हादि के बाद भी सभी सर्वकारों के दर्मियान अनेक अउसर आये जब दोनों सदनों ने मिलकर के यहां पर भारत के भागे को घरने के पर विचार किया सहमती बनाई और निर्ड़े भी किये नाइटिन फिप्टी टू के बाद दुनिया के करीब फोर्टी वन राष्टा द्यक्षोने इस सेंट्रल हॉल में हमारे सभी मान्य सांसोदों को संबोधित किया है हमारे राष्टपती महोदोयों के द्वारा 86 बार यहां संबोधन किया गया है बीते साथ दसकों में जो भी साथी इन जिम्मेवारियों से गुज्रे हैं जिम्मेवारियों को समाली है अनेक कानूनों अनेक संसोधन और अनेक सुधारों का हिस्सा रहे हैं अभी तक लोगसभाव और राजसभाव ने मिलकर करीब करीब चार हजार से दिक कानून पास किये हैं और कभी ज़रूरत पड़ी तो जॉइंट शैसन के माध्यम से भी कानून पारिज करने की दिशा में रनदिती बनानी पड़ी और उसके तहद भी दहेज रोगठाम कानून हो बैंकिंग सर्विस कमिशन बील हो आतंग से लड़ने के लिए कानून हो यह संयूक्त सत्तर में पास किये गए हैं इसी ग्रह में पास किये गए इसी संसद में मुस्लिम बहन बेटियों को न्याई की जो प्रतिक्षा थी शाबानों केस के कारण कुछ उल्टी पाड़ी उल्टी पाड़ी पर चल गई थी इसी सदन ने हमारी उस गल्टियों को ठीक किया और तीन तलाग विरुद कानून हम सब ने मिलकर के पारित किया संसद ने बिते वर्षों में ट्रांस जेंडर को न्याई देने वाले कानूनों का भी निर्मान किया इसके बाद्ध्यम से हम ट्रांस जेंडर के पती सद्भाव और सम्मान के भाव के साथ उनको नोकरी शिक्षा स्वास बागी जो सुविधाय हैं एक गरीमा के साथ प्राप्त कर सके इसकी दिशा में हम आगे बड़े हैं हम सभी ने मिलकर हमारे दिव्यांग जनों के लिए भी उनकी जरौतों को देखते हुए उनके एश्पिरेशन को देखते हुए ऐसे कानूनों के निर्मान किया जो उनके लिए उज्वल भविश्की गारंटी बन रहे हैं आर्टिकल 370 हटाने से लेकर विश्य ऐसा रहां जो सायद ही कोई दसक ऐसा होगा कि चर्चा नहुई हो चिंता नहुई हो और मांग नहुई हो आक्रोश भी वेक्त हुआ सभाग्रह में भी हुआ सभाग्रह के बार भी हुआ लेकिन हम सब का सोभाग्य है कि हमें सदन में आर्टिकल 370 से मुक्ति पाने का अलगावाद आतंकवाद के खिलाब लड़ाई लड़ने का एक बड़ा महतों कदम अरे इसे महतों मों काम में मानिय सांसदों की सांसद की बहुत बड़ी भूमी का है जम्मु कश्मीर में इसी सदन में निर्मित हुआ सम्विधान हमारे पुर्वजों ने दिया हुआ वो महमुल्य दस्तावेज जम्मु कश्मीर में लागू करते हैं तो इस मिट्टि को प्रणाम करने का मन्त आज जम्मु और कश्मीर शांति और विकास के रास्ते पर चलने के लिए प्रतिबद्ध हुआ है और नए उमंग नए उत्सा नए संकल्व के साथ जम्मु कश्मीर के लोग आगे बढ़ने का कोई मोकाब छोड़ना नहीं चाहते हैं यह दिखाता है कि संसत के सदर्शों ने मिल करके संसत के भवन में कितने महत्मपुन काम किये हैं झालने के संसत के संसत कि अजये हैं